एक समय की बात है, एक छोटे से गांव में जहां प्रेम और खुशियों की खुशबू फैली हुई थी। इस गांव में एक युवा लड़का नामक राहुल रहता था, जिसका सपना था कि वह जादू सीखे और लोगों की मदद करे। राहुल के लिए यह सपना साकार हुआ जब एक दिन वह जंगल में गुमनाम योगी से मिला। योगी ने राहुल को एक जादू की पुस्तक दी और कहा, इस पुस्तक में छुपा है एक प्राचीन जादू, जिसे सीखने के बाद तू दुनिया को अद्भुत रूप से देखेगा। राहुल ने उस पुस्तक को बड़े उत्साह से खोला और उसमें लिखी गई मंत्रों को पढ़ना शुरू किया। धीरे धीरे उसकी जादू की कला में महारत हो गई। एक दिन गांव में एक बड़ी समस्या उत्पन्न हुई। गांव के पास का नदी सूख गई थी और पौधे मुरझा रहे थे। लोग चिंतित थे कि उनका खेत कैसे बचेगा। राहुल ने अपने नए सीखे जादू का उपयोग करके एक जादूगर बनकर नदी को फिर से बहाने लगा। उसने मंत्रों की शक्ति से पानी को जीवंत किया और पौधों को नया जीवन दिया। गांव वाले हैरान हो गए और उन्होंने राहुल को गांव का राजा बना दिया। राहुल ने अपनी जादू की कला का उपयोग करके गांव को खुशहाली और समृद्धि से भर दिया। इस तरह राहुल ने जादू की कला का उपयोग करके न केवल अपने सपने पूरे किए, बल्कि दूसरों की मदद करने का अद्भुत कार्य किया। गांव में उसकी महिमा बाकी रही, जिसे लोग आज भी याद करते हैं।